Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम अगेन एक IMPORTANTQUESTION आंसर को लेके आए हैं जो क्या है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपको पता है कि हमने प्रीवियस वीडियो में static model of InventoryControl किया था एंड उससे प्रीवियस वीडियो में हमने dynamic model of InventoryControl किया था। तो आज हम इनका डिफरेंस करेंगे कि अगर इनका डिफरेंस आ जाए EXAM में तो उसे कैसे अटैम्प्ट करना है ताकि अच्छे मार्क्स आ जाए, समझते हुए चलेंगे। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो आप उसको देख सकते हैं, चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है, आप चेकआउट उसको कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए क्वेश्चन फिफ्टीन और फाइव मार्क्स में आता है, तो अगर आ जाए तो उस अकॉर्डिंगली आपको कैसे अटैम्प्ट करना है वो देखते हुए हम इसमें चलेंगे। तो यहाँ पे हमारा डिफरेंस स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ स्टैटिक मॉडल, dynamic मॉडल और किस बेसिस पे हम उनको डिफरेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम नेचर की बात करें कि नेचर ऑफ इन्वेंट्री लेवल क्या होता है, तो स्टैटिक मॉडल में फिक्स होता है कि हाँ भाई प्री डिटरमाइंड रेट है, इतने पे ही क्या आपको लाना है, मतलब फिक्स होते हैं, फिक्स बैचेस होते हैं कि इतना ही लाना है, ठीक है, डज नॉट चेंज अफन, तो ये बार बार क्या है चेंज नहीं होते। पर dynamic मॉडल में क्या होता है, हम इसको एडजस्ट करते हैं कि कितना हमें आ, ये कह सकते हैं कि इन्वेंट्री को ऑर्डर करना है, ठीक है, कितना रीऑर्डर लेवल होगा, कितना सेफ्टी स्टॉक लेवल होगा, ये सारा क्या है टाइम टू टाइम चेंज किया जाता है अदर फैक्टर्स को देखते हुए। देन डिसीजन मेकिंग की बात करें तो स्टैटिक मॉडल में हम जो हमारा डिसीजन मेकिंग होता है वो बेस्ड होता है फिक्स्ड ऑर्डर क्वांटिटी में कि हाँ भाई फिक्स्ड ऑर्डर क्वांटिटी हमें मंगानी है। dynamic मॉडल की बात करें तो adjust adjust order in responses to change, जैसे जैसे चेंजेस आते हैं डिमांड एंड सप्लाई में वैसे वैसे क्या है हम dynamic मॉडल के अकॉर्डिंग क्या है इसमें एडजस्टमेंट करते हैं, ठीक है, अपने ऑर्डर के जैसे कह सकते हैं ना कि ऑर्डर के परसेंटेज में इनमें क्या हम चेंज करते रहते हैं। देन है डिमांड कंसिडरेशन। डिमांड कंसिडर कहाँ पे करते हैं हम, स्टैटिक में हम देखते हैं कि अज्यूम कर लेते हैं कि हाँ भाई कॉन्स्टेंट डिमांड होगी, जितनी पहले थी उतनी अभी भी होगी, इसलिए उतनी मंगा लो। पर dynamic मॉडल में हम कंसिडर करते हैं कि नहीं चेंजिंग होंगे डिमांड पैटर्न में, ठीक है। देन रीऑर्डरिंग पॉइंट देखें तो इसमें फिक्स होता है रीऑर्डर पॉइंट, ठीक है, यहाँ पे एडजस्ट किया जाता है रीऑर्डर पॉइंट को डायनामिकली। देन लीड टाइम की बात करें तो इसमें अज्यूम किया जाता है कि जो लीड टाइम है वो कांस्टेंट होगा, मतलब कि जो हमने ऑर्डर किया और जब हम रिसीव करेंगे तो उसका जो टाइम पीरियड है हम पहले से इसमें क्या अज्यूम कर लेते हैं कि उतना ही रहेगा। पर यहाँ पे क्या बोलता है नहीं, वेरिएशन आ सकती है लीड टाइम में, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो इसको क्या इफेक्ट करते हैं। देन अडेप्टेबिलिटी की बात करें तो लेस अडेप्टेबल टू चेंज, अगर कोई चेंज आ जाए मार्केट में तो क्या है जो हमारा स्टैटिक मॉडल है वो लेस अडेप्टेबल होता है, वो इजीली अडेप्ट नहीं कर सकता। बट अगर हम dynamic मॉडल की बात करें तो ये बनाया इसीलिए गया था कि जो भी चेंजेस आते हैं उसको क्या है ये उस अकॉर्डिंग क्या है एडजस्ट हो जाए, तो ये मोर अडेप्टेबल है मार्केट डायनामिक्स के लिए। नेक्स्ट है रिस्क मैनेजमेंट। तो अगर स्टैटिक मॉडल की बात करें तो लिमिटेड कंसिडरेशन ऑफ रिस्क है यहाँ पे, बट अगर हम डायनेमिक की बात करें तो ये कंसिडर करता है और प्लान भी करता है और कैसे मिटिगेट करना है रिस्क को वो भी देखता है। देन टेक्नोलॉजिकल इंटीग्रेशन की बात करें, टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन की बात करें तो rely less on real time data. तो जो रियल टाइम डेटा होता है ना, जो बार बार चेंज होता है, ठीक है, जो आपको रियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, ये उस पर लेस डिपेंड होता है हमारा स्टैटिक मॉडल। क्यों? क्योंकि ये हिस्टोरिकल डाटा पे ज़्यादा वो होता है कि अच्छा पिछले साल ऐसा हुआ था, इतना टाइम लगा था, इतने ऑर्डर किए थे, इतने पे डिमांड हमारी हो गई थी मीट, तो इस बार भी हम यही करेंगे। बट जो dynamic मॉडल है वो रियल टाइम डेटा के ही बेसिस पे क्या है ये कह सकते हैं कि उसको यूटिलाइज करता है उस डेटा को और उस अकॉर्डिंगली फिर चेंजेस लाता है, एडजस्ट होता है। देन कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट की बात करें तो इसमें क्या बोल रहे हैं कि जो स्टैटिक मॉडल है ये चेंज इनफ्रिक्वेंटली, इसको बार बार ऐसे चेंज करने की जरूरत नहीं है, बट यहाँ पे रेगुलरली अपडेट और इंप्रूवमेंट चाहिए, ठीक है, किसमें, dynamic मॉडल में।
नेक्स्ट है सप्लायर रिलेशनशिप की बात करें तो क्या है, हमारा फिक्स्ड एग्रीमेंट होता है स्टैटिक मॉडल में, बट जो dynamic मॉडल है वहाँ पे हम एडजस्ट करते हैं बेस्ड ऑन सप्लायर की परफॉर्मेंस पे कि सप्लायर कैसा परफॉर्म कर रहा है और टाइम पे दे रहा है कि नहीं दे रहा है, ठीक है, क्या क्वालिटी ऑफ सर्विसेज दे रहा है, ठीक है, प्रोडक्ट कैसे दे रहा है, तो उस बेसिस पे क्या है हम सप्लायर जो है हमारा कौन होगा वो उसकी परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट है cost and pricing. Cost and pricing की बात करें तो जो स्टैटिक मॉडल है वो कहता है फिक्स्ड प्राइसिंग स्ट्रेटेजी हम लगाएंगे, और dynamic मॉडल क्या बोलता है कि नहीं, may involve dynamic pricing strategy, हम क्या है अलग अलग प्राइसिंग स्ट्रेटेजीज को लगाएंगे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। नेक्स्ट है scenario testing, limited scenario analysis. इसमें क्या सिनेरियो एनालिसिस क्या होता है, कम होता है स्टैटिक मॉडल में। डायनेमिक में बोल सकते हैं हम इनकॉर्पोरेट सिमुलेशंस एंड ऑप्टिमाइजेशन, यहाँ पे सिमुलेशन और ऑप्टिमाइजेशन को भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा डिफरेंस जो हमने किया, और ये जो क्वेश्चन है ये बार बार हमें आता है, प्रीवियस ईयर बेस्ड ही है ये, तो अगर ये आ जाए तो आपको ऐसे ही अटैम्प्ट करना है, ठीक है, इसको मतलब इसी फॉर्मेट में क्या है डिफरेंस दे, देना है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी इन दोनों की तो वो देख लीजिएगा, क्योंकि उसको पढ़ के ये और ज़्यादा ईजिली आपको अंडरस्टैंड हो जाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching this video.